नमस्ते दोस्तों वेलकम टू कहानी अन्बॉक्स मैं हूँ मिशू आप सुन रहे हैं मुझ्शि प्रेम चंद की कहानी इदगा इदगा दादी और पौती की अद्बुत प्रेम की कहानी है अब तक कहानी का एक भाग हो चुका है तो चलिए सुनते हैं कहानी का दूसरा भाग यह देखो हिंडोला है एक पैसा देकर चड़ जाओ कभी आसमान पर जातो हुए मालूम होंगे कभी जमीन पर गिरते हुए यह चरकी है लकड़ी के हाथी घोड़े उंट चड़ों में लटके हुए हैं एक पैसा देकर बैट जाओ और पच्चिस चक्रों का मजा लो अब खिलोने लेंगे इदर दुकानों की कतारे लगी हुई है तरादरा की खिलोने हैं सिपाही और गुजरिया राज और वकील बिष्टी और धोबीन और सादू वह कितने सुन्दर खिलोने हैं महमूद सिपाही लेता है खाकी बर्दी और लाल पगड़ी वाला कंदे पर बंदूग रखे हुए मालूम होता है अवी कवायद की ये चला आ रहा है मुहसीन को भिष्टी पसंद आया कमर जुकी हुई है उपर मशक रखे हुए है मशक का मूँ एक हाथ से पकड़े हुए है कितना परसन है शायद कोई गीत गा रहा है बस मशक से पानी उडेले ही चा जीहर या बहस गिये चले आ रही है ये सब दो-दो पैसे के खिलोने है हामित के पास कुल तीन पैसे है इतने महंगे खिलोने वह यह कैसे ले खिलो ना कहीं हाथ से चूट पड़े तो चूर चूर हो जाये जरा पानी पड़े तो सारा रंग घुल जाए ऐसे खिलोने लेकर क्या करेगा किस काम के हैं मौसीन कहता है मेरा भिष्टी रोज पानी दे जाएगा सांच सवेरे महमूत कहता है और मेरा सिपाही घर का पहरा देगा कोई जोर आएगा तो फोरन बंदूक से फायर कर देगा नूरे बोला और मेरा वकील खूब मुकदमा लड़ेगा और शम्मी मेरी धोबिन रोज कपड़े धोएगी हामिद खिलोनों की निंदा करता है मिट्टी ही के तो हैं गिरे तो चकना चूर हो जाए लेकिन लल्चाई हुई आखों से खिलोनों को देख रहा है और चाता है कि जरत देर के लिए उन्हें हाथ में लेर सकता उसके हाथ अनायस ही ल सब मजे से खा रहे हैं हामिद ब्रियादरी से प्रितक है अब आगे के पास तीन पैसे हैं क्यों नहीं कुछ लेकर खाता लल्चाई आँखों से सब क्योर देखता है मुसीन कहता है हामिद रेवडी ले जा कितनी खुश्बुदार है हामिद को संदे हुआ है ये केवल बजब जाकर हसते हैं हामिद किसी आजाता है मुसीन बोला अच्छा अपकी जरूर देंगे हामिद अल्ला गसम ले जा हामिद बोला रके रो क्या मेरे पास पैसे नहीं है शम्मी बोला तीन ही पैसे तो हैं तीन पैसे में क्या क्या लोगे महमूद बोला हम से गुलाब जमल ले जाओ हमिद मौशीन बदमाश है हमिद मिठाई कौन बड़ी नेबद है किताब में इसकी इतनी बुराईयां लिखी है मौसीन बोला लेकिन दिल में कह रहे होंगी कि मिले तो खाले अपने पैसे क्यों नहीं निकालते महमूद ने का हम समझते हैं इसकी चला की जब हमारे सारे पैसे खर्च हो जाएंगे तो हमें लल्चा लज्चा कर खाएगा मिठाईयों के बाद कुछ दुकाने लोहे की चीज़ों की कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की लड़कों के लिए यहां कोई आक्रशन ना था वे सब आगे बढ़ जाते हैं हामीद लोहे की दुकान पर रुख जाता है कई चिम्टे रखे हुए थे उसे ख्याल आया दादी के पास चिम्टा नहीं है तब इसे रोटियां उतारती है तो हाथ जल जाता है अगर वह चिम्टा ले जाकर दादी को दे दे तो वह कितना परसन होगी फिर उनकी उंगलिया कभी न जलेंगी घर में एक काम की चीज हो जाएगी किलोनों से क्या फाइदा व्यर्थ में पैसे खराब होते है जरा देर ही तो खुशी होती है फिर तो किलोनों कोई आँख उटा कर नहीं देखता यह तो घर पोश्टे पोश्टे तूट फूट बराबर हो जाएगी चिम्टा कितने काम की चीज है रोटियां तवे से उतार लो चूले में सेक लो कोई आग मांगने आए तो जटपट चूले से आग निकाल कर उसे दे दो अम्मा विचारी को कहां फुरसत है कि बजार आए और इत्ते पैसे ही कहां मिलते हैं रोज हाथ जला लेती हैं हामित के साथी आगे बढ़ गए है सबील पर सब के सब शर्बत पी रहे हैं देखो सब कितने लालची हैं इतनी मठाईयां ली मुझे किसी ने एक भी ना दी उस घर से पैसे चुराएंगे और मार खाएंगे किताब में जूटी बाते थोड़े ही लिखी हैं मेरी जवान क्यों खराब होगी अम्मा चिम्टा देखते ही दोड़कर मेरे हाथ से ले लेगी और कहेगी मेरा बच्चा अम्मा के लिए चिम्टा लाया है कितना अच्छा इन लोगों के खिलोनों पर कौनी ने दुआ देगा बड़ों की दुआएं सिधे अल्ला के दरवार में पोश्टी है और तुरंट सुनी जाती है मैं भी इन से मिजाज क्यूं सहूं मैं गरीब सही किसी से कुछ मांगने तो नहीं जाता आखिर अबबा जान कभी ना कभी आए फिर इन लोगों से पूछूंगा कितने खिलोने लोगे एक एक को टोकरियां खिलोने दूं और दिखा दूं कि दोस्तों के साथ इस तरह का सुलूग किया जाता है यह नहीं कि एक पैसे की रेवडियां ली तो चड़ा चड़ा कर खाने लगे सब किस सब हसेंगे की हामी ने चिम्टा लिया हसे मेरी बला से उसने दुकानदार से पूछा यह चिम्टा कितने का है दुकानदार ने उसकी और देखा और कोई आदमी साथ ना देकर कहा तुमारे काम का नहीं है जी बिकाओ है की नहीं बिकाओ क्यों नहीं है और यहां क्यों लाद लाए हैं तो बताते क क्यों नहीं कितने पैसे का है, चैपैसे लगेंगे, हामित का दिल बैट गया, ठीक ठीक पांच पैसे लगेंगे, लेना हो लो, नहीं तो चलते मनो, हामित ने कलेजा मजबूत करके कहा तीन पैसे लोगे, यह कहता हुआ वै आगे बढ़ गया कि दुकानदार की घुड़किया ना सुने लेकिन दुकानदा ने घुड़कया नहीं दी बुला कर चिम्टा दे दिया हामिद ने उसे इस तरह कंदे पर रखा मानो बंदूक है और शान से अकड़ता हुआ संगियों के पास आया जरा सुने सब के सब क्या क्या अलोशनाई करते हैं मौसीन ने हस कर कहा यह चिम्टा क्यों लाया पगले इसे क्या करेगा हामिद ने चिम्टे को जमीन पर पट कर कहा जरा अपना भिष्टी जमीन पर गिरा तो सारी पसलिया चूर चूर हो जाएंगी बच्चू की महमुद बोला तो यह चिम्टा कोई खिलोना है हामिद खिलोना क्यों नहीं है अभी कंदे पर रखा बंदूख हो गई हाद में ले लिया फ़कीर का चिम्टा हो गया चाहूं तो इसमें मंझीरे का काम ले सकता हूँ एक चिम्टा जमा दू तो तुम लोगों के सारे खिलोन मेरा चिम्टा चाहे तो तुम्हारी खंज्री का पेट फार डाले बस एक चमडे की जिल्ली लगा दी डब डब बोलने लगी जरसा पानी लग जाए तो कतम हो जाएगी मेरा बहादूर चिम्टा आग में पानी में आंधी में तुफान में बराबर डटा खड़ा रहेगा चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया अब पैसे किसके पास धरे हैं फिर मेले से दूर निकला आये हैं नो कप के बच गए दूप तेज हो रही है घर पोशने की जल्दी हो रही है बाप से जिद भी करे तो चिम्टा नहीं मिल सकता हामिद है बड़ा चलाक इसलिए बंदमाश ने पैसे बचा रखे थे अब बालको के दो दल हो गए मौसीन, मह्मूद, शम्मी और नूरे एक तरफ है हामिद अकेला दूसरी तरफ शास्तरास हो रहा है शम्मी तो विधरमी हो गया है जो इस समी अपने को फुलाद कह रहा है वह अजे है घातक है अगर कोई शेर आ जाए मिया भिष्टी के छक्के छूड़ जाएं जो मिया सिपाही मिट्टी की बंदूग छोड़कर भागे वकील साब की नानी मर जाए चोगे में मूँ छिपाकर जमीन पर लेट जाएं मगरी यह चिम्टा वह बहादूर है यह रुस् विष्टी को एक डांट बताएगा तो दोड़ा हुआ पानी लाकर उसके दवार पर छड़कने लगेगा मोसीन परस्त हो गया पर महमूद ने कुमुक पहुचाई अगर बच्चु पकड़ा जाए तो अदालत में बंदे मंदे फिरोगे तब तो वकील साब के पैर पड़े अच्छा लाओ अभी जरा कुछती हो जाए इसकी सूरत देखकर दूर से भागेंगे पकड़ेगा क्या बिचारे मोसीन को एक नई चोट सूझ गई तुमारे चिम्टे का मूर रोज आग में जलेगा उसने समझा था कि हामिद लाजबाब हो जाएगा लेकिन यह बात ना आग में बहादुर ही खूथते हैं जनाब तुमारे यह वकील, सिपाही और बिच्टी लोंडियों की तरह घर में गुच जाएंगे आग में वह काम है जो यह रुष्ट में हिंध ही कर सकता है महमूद ने एक और जोर लगाया वकील साब कुरसी मेज पर बैठेंगे तुमा क्या सकता है कहानी के दूसरे भाग का अंत मैं यही करती हूँ आशाय की कहानी आपको अच्छी लगी होगी अगर हा तो इसे लाइक करे शेयर करे और मुझे कमेंट में बताइए कि कहानी आपको कैसी लगी कहानी के अगला भाग सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर कहानी के अगले भाग के साथ मिलते हैं कहानी सुनने के लिए धन्यवाद